Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with knowledge and curriculum, जिसके कुछ टॉपिक्स हम पहले भी पढ़ चुके हैं और उन टॉपिक्स में हमने क्लियर किया था कि हमारा करिकुलम क्या होता है, करिकुलम कैसे डिज़ाइन किया जाता है, करिकुलम का जो फ्रेमवर्क है वो क्या है, किस तरीके से करिकुलम स्टडी में स्टूडेंट्स के काम आता है और क्यों करिकुलम डिज़ाइन किया जाता है स्टूडेंट्स के लिए। तो ये सब हमने पहले पढ़ा था और आज हम पढ़ेंगे पाठ्यचर्या व विद्यालयी व्यवस्था पर NCF 2005 की स्तुतियाँ, यानी recommendations of NCF 2005 on curriculum and schooling. NCF मतलब नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, यानी राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005। तो इसके अंदर सबसे पहले हम देखेंगे कि इसका डिस्क्रिप्शन जो है वो क्या है, क्यों हम इसको अपने सिलेबस में पढ़ रहे हैं, इसका क्या महत्व है। तो firstly we will start with राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 विद्यालयी शिक्षा पर नवीनतम दस्तावेज है, मतलब नवीनतम दस्तावेज है। इससे पूर्ण भी राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा बनी है, मतलब कई बार फ्रेमवर्क बनाए जाते हैं और उसके अंदर नए नए प्लान्स, नई नई योजनाएं ऐड की जाती हैं और फिर अगर कोई ज़रूरत ऐसी पड़ती है कि ये करिकुलम या ये फ्रेमवर्क हमारे काम नहीं आ रहा, इसमें कुछ कमी है, तो उसको सुधारने के लिए उसके अंदर या तो इम्प्रूव किया जाता है या समय के हिसाब से दूसरा फ्रेमवर्क बनाया जाता है, यानी दूसरा करिकुलम फ्रेमवर्क बनाया जाता है। जैसे ज़रूरी थोड़ी है कि जो पहले प्राचीन काल में या एंशिएंट टाइम के पहले के जो सब्जेक्ट्स हुआ करते थे या पहले जो करिकुलम फॉलो किया जाता था वही करिकुलम आज भी फॉलो किया जा रहा है। समय के हिसाब से बदलता है ना सब्जेक्ट्स वगैरह कि किस किस तरीके से बच्चों को क्या क्या एक्टिविटीज़ करानी है, क्या क्या चीज़ें स्कूल में ऑर्गेनाइज करवानी है, क्या क्या सब्जेक्ट्स बच्चों को पढ़ाने हैं, किस तरीके की करिकुलम की रूपरेखा उनके लिए तैयार करनी है। तो ये चीज़ें सारी हैं कि टाइम के हिसाब से करिकुलम बदलता रहता है, जैसे जैसे हमें नीड होती है वैसे वैसे ही करिकुलम डिज़ाइन किया जाता है। तो इसके अंदर आगे है वर्ष 1976 यानी 1976 में शिक्षा को सम, समवर्ती सूची में रखा गया, मतलब इसको समवर्ती सूची के अंदर ऐड किया गया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986, आई होप 1986 शिक्षा नीति आपने पढ़ी होगी और नहीं पढ़ी होगी तो मैं इस पर भी आपको आपके लिए एक वीडियो क्रिएट कर दूंगी। तो इसके अंदर क्या है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में पूरे देश की स्कूली पाठ्यचर्या में समान तत्वों की सिफारिश की गई, मतलब 1986 के अंदर भी स्कूली जो पाठ्यचर्या है उसके समान तत्व उनकी सिफारिश की गई। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय स्तर पर सर्वप्रथम राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 1988 तैयार की गई। इसके बाद हम देखेंगे नई पाठ्यचर्या रूपरेखा, यानी नया जो करिकुलम बना है उसकी जो एक संरचना है, उसका जो एक आ, फ्रेमवर्क है उसको कैसे डिजाइन किया गया। नई पाठ्यचर्या रूपरेखा निर्माण करने का निर्णय लेते हुए प्रोफेसर यशपाल, यानी प्रोफेसर यशपाल जो हैं इनकी एक कमेटी भी थी, इसके बारे में भी सेकंड सेमेस्टर में हम पढ़ेंगे या पढ़ चुके हैं। तो उसके अंदर प्रोफेसर यशपाल ने एक कमेटी बनाई थी जिसके अंदर शिक्षा से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट बातें थीं। तो ये जो प्रोफेसर यशपाल जी हैं उन्होंने क्या किया इसके अंदर, प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता, उन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी। उनकी अध्यक्षता में राष्ट्रीय संचालन समिति का गठन किया गया। राष्ट्रीय संचालन समिति, नाम याद रखिएगा, राष्ट्रीय संचालन समिति का गठन किया। इसके द्वारा शिक्षाविद एवं संबंधित विषय विशेषज्ञों के 21 फोकस यानी 21 फोकस समूहों की सहायता से राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 तैयार किया गया। यानी जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क था NCF 2005, इसको तैयार किया गया। नेक्स्ट हम देखेंगे मुख्य बिंदु। इसके अंदर मुख्य बिंदु क्या-क्या है। तो सबसे पहला इसके अंदर क्या है, शिक्षा का लक्ष्य, यानी जो शिक्षा का एम होता है, एक टारगेट बनाते हैं हम कि हमें शिक्षा क्यों हासिल करनी है, तो इसका एक लक्ष्य रेडी होना चाहिए पहले। सेकंड है पाठ्यचर्या में बदलाव, जो पाठ्यचर्या है हमारा करिकुलम है उसके अंदर निरंतर बदलाव होते रहने चाहिए समय के अनुसार। थर्ड है इसमें भारतीय भाषाओं का शिक्षण, यानी भारतीय भाषाएं जितनी भी भाषाएं भारत में बोली जाती हैं उन, उनके हिसाब से शिक्षण होना चाहिए। फोर्थ है गणित शिक्षण, यानी मैथमेटिक्स का शिक्षण, मैथमेटिक्स की टीचिंग होनी चाहिए। फिफ्थ है हमारा विज्ञान शिक्षण, यानी साइंस की टीचिंग होनी चाहिए जो इम्पोर्टेंट है स्टूडेंट्स के लिए। सिक्स्थ है आवास और सीखना, मतलब जो आवास है और उसको किस तरीके से नॉलेज के अंदर यूज करना है और उसको किस तरीके से सीखना है। सेवन्थ है शिक्षा में जेंडर के मुद्दे, मतलब जो शिक्षा है उसके अंदर जेंडर के मुद्दे उनको भी एक तरीके से क्लैरिफाई करके चलना है, ताकि जेंडर का एक जैसे इनइक्वालिटी होती है ना, असमानता होती है ना, उसको समानता में परिवर्तित करना, मतलब जेंडर के बारे में वो किस, किसी भी जेंडर का हो कोई भी पर्सन, उसके लिए कोई असमानता कोई इनइक्वालिटी समाज के अंदर ना रहे। एट्थ है शांति के लिए शिक्षा, यानी पीस के लिए पीसफुली होना चाहिए, जो शिक्षा होनी चाहिए वो पीसफुली होनी चाहिए और समाज में भी एक पीसफुल एनवायरनमेंट हो। नाइन्थ है परीक्षा सुधार, यानी जो परीक्षा है हमारी, जो एक तरीके से एग्जामिनेशन, उसके अंदर सुधार, इवेल्युएशन में सुधार होना चाहिए। टेंथ है इसके अंदर कार्य और शिक्षा, मतलब एक्टिविटीज और शिक्षा हमारी एजुकेशन। तो ये इसके कुछ मुख्य बिंदु थे जो इन, जिनकी बात हमारे करिकुलम के अंदर की गई। नेक्स्ट हम देखेंगे राष्ट्रीय पाठ्यक्रम, जो हमारा पाठ्यक्रम है उसकी संरचना 2005 के सिद्धांत यानी NCF के सिद्धांत जो है प्रिंसिपल्स है, principles of national curriculum framework 2005। तो इसके कुछ नाइन पॉइंट्स हम देखेंगे कि क्या-क्या इसके सिद्धांत है और क्यों इसके ये सिद्धांत बनाए गए ताकि जो हमारी शिक्षा है वो और इम्प्रूव हो सके। तो सबसे पहले इसके अंदर है मानवता का सिद्धांत, यानी जो प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमैनिटी है, मानवता का सिद्धांत इसमें एक महत्वपूर्ण है कि हर पर्सन एक जो उनका बिहेवियर होना चाहिए वो एक ह्यूमैनिटी पॉजिटिव बिहेवियर होना चाहिए। सेकंड है इसमें एकता का सिद्धांत, यानी जो लोग हैं वो एकता में यानी यूनिटी बनाकर रहें या फिर कहीं भी अपने समाज में या किसी भी जगह पर किसी भी एनवायरनमेंट में एक यूनिटी रहे हर चीज में, हर चीज के लिए। नेक्स्ट है नैतिकता का सिद्धांत, यानी प्रिंसिपल ऑफ मोरालिटी, यानी नैतिक बिहेव। एक तरीके से होता है ना कि हमारे जो मॉरल वैल्यूज होते हैं उनको फॉलो किया जाए इसके अंदर। फोर्थ है संस्कृति संरक्षक का सिद्धांत, यानी principle of conserve of conservation of culture, यानी जो हमारा कल्चर है, जो uh, हमारी संस्कृति है, हमारी जो भारत की संस्कृति है उसको कंजर्व करे। ये नहीं कि मॉडर्निटी मॉडर्निटी जो आ रही है धीरे धीरे या आ चुकी है, मॉडर्न ज़माना है, ये मॉडर्न इंडिया है, इसके अंदर हम अपनी संस्कृति को भूल जाएं और वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करते रहें। तो हमें अपने कल्चर को भी बचा के रखना है, अपने कल्चर को भी कंजर्व करना है। इसमें फिफ्थ है समायोजन का सिद्धांत, यानी एडजस्टमेंट होना चाहिए, प्रिंसिपल ऑफ एडजस्टमेंट, हर चीज़ में एडजस्टमेंट होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। सिक्स्थ है इसमें शिक्षा का सिद्धांत, यानी सॉरी रुचि का सिद्धांत, यानी principle of interest, interest interest के ऊपर बेस होना चाहिए हमारा हर सब्जेक्ट, हमारा हर करिकुलम। सेवेंथ है इसमें संतुलित विकास का सिद्धांत, यानी प्रिंसिपल ऑफ बैलेंस्ड डेवलपमेंट, मतलब एक तरीके से विकास ऐसा होना चाहिए बच्चे का जो बैलेंस्ड हो, एक तरीके से संतुलित हो। एट्थ है इसमें आदर्शवादियों का सिद्धांत, यानी प्रिंसिपल ऑफ आइडियोलॉजी या आइडियलिज्म को जो फॉलो करते हैं, आदर्शवादियों का सिद्धांत होना चाहिए। नाइन्थ है इसमें सामाजिकता का सिद्धांत, यानी प्रिंसिपल ऑफ सोशलिटी, यानी सामाजिकता का सिद्धांत एक महत्वपूर्ण विषय है, एक तरीके से महत्वपूर्ण सिद्धांत है, हमारा प्रिंसिपल है हमारी NCF 2005 का। नेक्स्ट हम देखेंगे इसी के अंदर राष्ट्रीय पाठ्यक्रम, जो हमारा नेशनल करिकुलम उसका फ्रेमवर्क 2005 के उद्देश्य यानी objectives of national curriculum framework 2005, जिसके अंदर हम कुछ 10 पॉइंट्स पढ़ेंगे और इसके डिस्क्रिप्शन को भी थोड़ा-थोड़ा एक तरीके से एक्सप्लेन करके चलेंगे। तो फर्स्ट है राष्ट्रीय एकता का विकास, मतलब नेशनल जो एक तरीके से हमारी यूनिटी है नेशनल नेशनल लेवल पे, उसका विकास करना, डेवलपमेंट करना राष्ट्रीय लेवल पे। सेकंड है राष्ट्रीय विकास, मतलब अपने नेशन का, अपने नेशन का विकास करना, उसको डेवलप करना। हमारी एजुकेशन किस लिए है, ये फ्रेमवर्क क्यों डिजाइन किया जाता है, बच्चों को जागरूक क्यों किया जाता है इन सारे टॉपिक्स को लेके, ताकि बच्चे अपने राष्ट्र के लिए, अपने अपने नेशन के लिए कुछ काम आ सकें या कुछ ऐसा कार्य कर सकें जो प्राउडफुल हो।
तो इसके अंदर राष्ट्रीय विकास होता है, मतलब हमारे इंडिया को कहीं रिप्रेजेंट करना या इंडिया के स्टेटस को बढ़ाना। तो इसके अंदर नेक्स्ट है मानवीय मूल्यों का विकास, यानी जो मानवीय मूल्य होते हैं, जो एक आ, मानव या ह्यूमैनिटी के जो वैल्यूज होते हैं उनका विकास करना, उनका डेवलपमेंट करना। फोर्थ है इसमें छात्र में अध्ययन के प्रति रुचि का विकास करना, मतलब अगर एक स्टूडेंट है उसके अंदर पढ़ने की रुचि नहीं है, पढ़ने का इंटरेस्ट नहीं है, तो उसको जगाना इस करिकुलम का एक मोटिव है। नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ, भाषाई समस्या का समाधान, मतलब हमारे भारत में डाइवर्सिटी है भाषा को लेकर, हर चीज़ को लेकर डाइवर्सिटी है, विविधता है, कई प्रकार की भाषाएं पाई जाती हैं, लेकिन जो इसके अंदर हम शिक्षा के अंदर और इस फ्रेमवर्क के अंदर हम देखेंगे तो उसमें भाषाई समस्या का समाधान, मतलब जो डाइवर्सिटी है उसमें अगर कोई समस्या आ रही है कि टीचर किसी और लैंग्वेज को पढ़ा रहा है और हम किसी और लैंग्वेज के हैं, तो हम उसकी लैंग्वेज को कैसे समझेंगे, तो उस चीज़ के अंदर भी उसका सुधार करना, इसके लिए भी कई प्लान्स बनाए गए। सिक्स्थ है इसके अंदर स्तरानुकूल शिक्षण विधियां, मतलब शिक्षण विधियां यूज की जाए इसके अंदर। उसके बाद है सेवेंथ, छात्रों का सर्वांगीण विकास, मतलब जो स्टूडेंट है उसका ऑल ओवर डेवलपमेंट होना चाहिए। जैसे हमने साइकोलॉजी में भी देखा है कि उसके अंदर बच्चों के सर्वांगीण विकास की बात की गई है, जैसे मेंटल डेवलपमेंट, उसके बाद physical development, spiritual development, moral development, उसके बाद हमारा एक तरीके से language development, social development, emotional development, economical development, इसके अंदर ऑल ओवर सारे डेवलपमेंट आ, आ जाते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे एट्थ, इसके अंदर शिक्षकों में आत्मविश्वास का विकास करना, मतलब शिक्षक जो है उनके अंदर आत्मविश्वास का विकास करना, आत्मविश्वास को डेवलप करना। नाइन्थ है सामाजिकता व एकता का विकास, मतलब समाज में एकता का विकास हो, मतलब जो हमारी सोसाइटी है उसमें यूनिटी रहे, उसका डेवलपमेंट हो और ज़्यादा बढ़े यूनिटी। टेंथ है इसके अंदर शिक्षण साधनों में समन्वय स्थापित करना, यानी शिक्षण जो साधन है, जो इसके रिसोर्सेज हैं, उनके अंदर समन्वय स्थापित करना। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संचालन, सॉरी राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की जो संरचना है उसकी प्रमुख समस्याएं, मतलब जो राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संरचना 2005 है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 है, उसमें क्या-क्या मेन प्रॉब्लम्स आई। तो इसके अंदर फर्स्ट है शिक्षा की समस्याएं शिक्षक के लिए, मतलब शिक्षक के लिए शिक्षा में समस्याएं आई। सेकंड है भाषाओं की समस्या, जो मैंने बताया आपको डाइवर्सिटीज होती हैं भाषा में, तो उसकी समस्या भी कई जगह आ जाती है। थर्ड है इसमें धर्म संबंधी समस्याएं, मतलब रिलीजन, कि कोई किसी रिलीजन का है, कोई किसी रिलीजन का है, सब एक ही कक्षा में पढ़ रहे हैं एक साथ, तो कभी-कभी इसमें भी डिस्क्रिमिनेशन आ जाता है, तो इन समस्याओं को भी इसमें सुलझाना एक तरीके से इनका एक वर्क है। फोर्थ है इसके अंदर संसाधनों का अभाव, मतलब जो रिसोर्सेज होते हैं स्टडी के लिए, किसी करिकुलम को डिज़ाइन करने के लिए या इस तरीके का किसी भी विषय, इस तरीके के किसी भी विषय को रेडी करने के लिए जो संसाधन होते हैं, जो रिसोर्सेज होते हैं, उनका अभाव, उनका ना होना। उसके बाद हम देखेंगे फोर्थ सॉरी फिफ्थ जिसके अंदर है वैश्वीकरण का अभाव, यानी जो ग्लोबलाइजेशन है उसका अभाव। सिक्स्थ है राजनीतिक समस्याएं, यानी पॉलिटिकल लेवल पर भी इसमें समस्याएं आती हैं। सेवन्थ है इसके अंदर क्रियान्वयन एवं निर्णय की समस्या, मतलब जो डिसीजन मेकर्स होते हैं उनके साथ भी इसके अंदर समस्याएं आती हैं, जो डिसीजंस होते हैं उनके अंदर भी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट इसके अंदर हम देखेंगे जो समस्याएं आई उनके लिए क्या क्या सॉल्यूशंस निकाले गए, यानी राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संबंधी समस्याओं का समाधान, solution of problems related to national curriculum framework 2005। तो इसके अंदर फर्स्ट है समाज के व्यक्ति व्यक्तियों में कार्य कार्य के प्रति निष्ठा की भावना, मतलब कार्य के प्रति निष्ठा की भावना जागृत की जानी चाहिए, मतलब उनके अंदर एक तरीके से ये इंटरेस्ट पैदा करना है कार्य के प्रति। नेक्स्ट है किसी भी पद व गौरव की इच्छा को सामान्य रूप से प्रदर्शित करने की योग्यता विकसित करनी चाहिए। नेक्स्ट इसके अंदर हम देखेंगे जो भाषा संबंधी समस्याओं के समाधान के लिए कोई एक सूत्रीय व्यवस्था को निरूपित करना चाहिए जिसमें किसी को भी आपत्ति ना हो। नेक्स्ट इसके अंदर हम देखेंगे भारतीय समाज में विकसित दृष्टिकोण का समावेश करते हुए आधुनिक विचारधाराओं के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण दृष्टिकोण जो है वो उत्पन्न कराना चाहिए। नेक्स्ट एंड लास्ट इसके अंदर हम देखेंगे सरकार सरकार को शिक्षा के क्षेत्र में, जो सरकार है उसको शिक्षा के क्षेत्र में क्या करना चाहिए, शिक्षा के क्षेत्र में अधिक मात्रा में धन उपलब्ध कराना चाहिए। मतलब अगर फंड होगा ना उन, उनके पास, जो फ्रेमवर्क रेडी करते हैं या जो एजुकेशन के लिए कोई भी वर्क कर रहे हैं, कोई भी योजना बना रहे हैं, कोई भी प्लानिंग चल रही है, उसके अंदर अगर फंड ज़्यादा सरकार की तरफ से मिलेगा तो वो योजना और अच्छी तरीके से प्रिपेयर होगी और अच्छी तरीके से तैयार होगी और स्कूल्स में या किसी भी यूनिवर्सिटी में या किसी भी शिक्षा के संस्थान में, इंस्टीट्यूट में उस रिसोर्स को यूज़ करने के लिए उनके पास एक फंड होगा। नेक्स्ट है इसी के अंदर क्योंकि शिक्षा द्वारा ही राष्ट्र एवं समाज का उत्थान होता है, तो जो शिक्षा है उसके द्वारा ही समाज का उत्थान होता है। एक जो शिक्षा है वो एक तरीके से हमारे समाज में हर व्यक्ति के लिए आवश्यक है। एजुकेशन के बिना हम कोई भी ऐसा कार्य नहीं कर सकते जो हम समाज को या अपने राष्ट्र को डेवलपमेंट में आगे बढ़ाएं और ज़्यादा डेवलप कर सकें किसी चीज़ को।
सो फ्रेंड्स, आज हमने पढ़ा पाठ्यचर्या व विद्यालयी व्यवस्था पर एनसीएफ की स्तुतियां यानी recommendations of NCF 2005 on curriculum and schooling. तो आज हमने ये टॉपिक क्लियर किया और आपको आई होप समझ में आया होगा कि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 या एनसीएफ शॉर्ट फॉर्म में अगर हम देखें तो NCF 2005 क्या है, क्या क्या इसके उद्देश्य थे, इसके मेन पॉइंट्स क्या क्या थे, क्या क्या प्रॉब्लम्स आई इसके अंदर, क्या क्या सोल्यूशंस निकाले गए, इन सब चीज़ों के बारे में आज हमने पढ़ा। Friends, thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you so much.